For more Bollywood gossips, hit the bell icon and never miss a video from Bollywood Spy. The journey was very good, very big. It was fun, you know, it was a very patient, calm, cool person. Double patience, double cool, double calm. I really appreciate it, sir. As you can see on television, you are the same. I can confirm that. Sir, the second question is about Hina Khan. Hina Khan has said that you are following the vikaz, spinless creature and all. What do you want to say about that? My guess is that people are very easy to say. They don't know. They don't need to speak back. Look, wherever I have seen people, I don't know anything about it. I have done it myself. In fact, there was a lot of times, that something happened to him, or when he was fighting, I would give advice to him, I would explain to him. So, I have never followed him. If it happens, so many times, many times in my decisions, the earth and earth is the difference. How many times? This happens sometimes. For example, you live so many days, and you are doing one bed share, you are talking about and you are often feel and you get those thoughts and you get mutually agree on this point. It's our same thing. It's been my thinking in the same direction. It was only time to get the responsibility. If it happens, then we are not fighting. It's not that thing. It's not that thing. It's not that thing. It's not that thing. लेकिन हमारा तालमिल था, हमारा वो mutual understanding थी, वो agree करते थी एक बात पर, तो उसको अगर follow करना बोलते हैं तो मुझे पता नहीं सर चर्चा तो ये भी आ रही है कि अगर आप बाहर निकले हैं तो कहीं न कहीं विकास गुपता के कारण हुआ है ये सब और विकास चाहते थे कि वो उनकी तरह आप खेलें और आप अपना अलग ना खेलें ऐसा है क्या कुछ? नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है ये इत्तफाक की बात है और ये ऐसा हो गया कि विकास और मैं अलग अलग टीम में होगे और अर्शी के पास सिर्फ एकी चोईस थी या तो विकास को बचाती या मुझे बचाती तो उसकी लॉयल्टी विकास की तरफ पहले है डेफिनिटली कास को बचाएगी मुझे मैं इस टीम में था तो इस टीम को जाना था पूरे हाउस में देखा जाए तो एक तो बन गई शिल्पा की टीम एक बन गई हिना की टीम ठीक है अगर मैं नेचर की बात करूं तो कैसा है शिल्पा शिंदे का बहेवियर कैसा है अर्शी खान का जो हमे इस गंटे जो दिखाते हैं के शिल्पा जो करती है वह वाकशित होता है थो जैसे उने कight भरोसा नहीं है वह कभी भी जैसे उन्हें तो जबता है कि जो इलोग बोल रहे हैं, वह नहीं मानूँगे, तो करती हूं. तो उसर, कही नहीं ये है क्या हिना खान इरोगेंट है ? नेचेर बाई से अगर्ण तो मुझे पता है नहीं हो सकता है जैसे उन्होंने कहा है और बहुत बार रिपीट की है लाइन्स तो आप उस केटेगरी में बोल सकते हैं मेरे साथ तो नहीं दिखा ही उन्होंने कोई अरोगेंस बट हाँ मैं इतना ज़रूर कहूंगा कि मुझे बहुत सारी बातें उनकी फेक लगी फेक है अर्शी खान की बात करते हैं तो अर्शी खान का एक अलग चैप्टर शुरू हुआ था सर और आप दोनों के जो जिस तरीके से दिखाया जा तो वो बहुत जादा cute और inoscent था वो सबसे जादा शायद आपको मिस करने वाली है बिग बॉस हाउस में उस बारे में आपका क्या कहना है अर्शी के बारे में आपको क्या कहना है और शी बहुत कलत फैमी थी शुरू से थोड़ा सा उनका behavior था वैसा पर दीरी-दीर उनका behavior चेंज हुआ और उन्होंने जो बात कही थी वो maintain किया, respect करती है, वो respect करती रही, end तक loyal रही, end तक support करती रही तो यह उनकी बात है, वो मैं clearly बोलूँगा face पे, कि हाँ, यह उनकी बात थी, वो जो एकदम clear थी, हाँ, वाकरी में वो हैं वैसी, अब वो miss करेंगी, I am sure वो जरूर miss करेंगी Sir, Arshi और शिल्पा, दोनों की अभी बिच में बहुत जाधा चल रही है, लड़िया और उस बारे में क्या कहना है, कौन सही है, कौन गलत आपको क्या लगता है देखी, क्या है कि सलमान सहर ने भी एडवाइस किया था कि दो औरतों के बीच में तो पढ़ना ही मत है, सबसे पहले है, फसेगा तू ही, या फसेगा वो जो पढ़ता है तो इसमें अगर एक बात शुरू करती थी अर्शी, तो डेफिनेटली शिल्पा भी जवाब देती थी, और जवाब देना वाजब है, दोनों का जिस तरह का बहुत ही ऑपोजिट टाइप का नीचर है, और दोनों बहुत स्रॉंग, लेवल हेड़ेड़ है तो बहुत बार ऐसा हुआ कि अर्शी बोलती थी बहुत बार, और बहुत बार ऐसा हुआ कि शिल्पा भी बोलती थी, कुछ ऐसा बोलती थी, पता है उने कि उससे गुस्ता हो जाती थी, तो ये दोनों का चलता रहता था आपस में, बहुत बार ऐसा देखा गया कि कोई बात और अर्शी बोलती थी, तो जो मुझे भी नहीं था, इसलिए मैंने वह और जगडा नहों, मैंने एक बहुत बड़ी बात चुपा के रखी थी, जो मैंने शिर्पा को सुरक्षित किया था, और बोल दिया कि अर्शी को किया है, ये बचाने के लिए, लेकिन मुझे क्या मालू था कि एपी फीज कॉलर फीजी उड़ा देगा पुरा, सर ये जो एलिमिनेशन है, मैं आडियन्स का व्यू लेता हूं, तो मुझे सबने ये बोला था कि इस हफते जो जाएगा, वो लव जाएगा, आपका एक्दम सुनके ना पैरो तले जमीन किसक गई, क्या रीजन हो सकत है कि मैं जो कर रहा था, मुझे लगता है थोड़ा उससे भी बत्तर करना चाहिए था, तो शायद मुझे लोग सपोर्ट करते हैं, अब आप जैसे हैं, वैसे ही रही है, क्योंकि मुझे सिर्फ दिखी नहीं रहा है, कि लव कुछ कर भी रहा है, तो अगर उसको सपोर्ट कर करते हैं, तो दूसरों को भी सेफ करते हैं, बट मुझे साफ कहता हूँ, मुझे उनकी कोई गेम नजर ने आई, उनका एक मैंने देखा कि उनकी एक ही है, कि अगर सब लोग बोलेंगे कि आज शाम को सूरज निकलेगा, तो सब बोल देंगे, वो बोलेंगे नहीं, आज शा अचिकान बहुत बदमाश है, विकास, मस्तर माइन, हिना, फेक, प्यूश, प्यूश कोई है, पुनिश, पुनिश, मैं बोलेंगे कोई नहीं आए कि मेरे जाने के बाद, अचा हाँ, पुनिश, पुनिश on the face है, और बहुत घुस्से वाला है, और कुछ भी बोल देता है, बतमीजी बहुत करता है, मतलब, गाली का लोज बहुत करता है, तो वो नहीं करना चाहिए, तो उसको क्या बोलते है, जो भी बोलते है, ऐसा है वो, आकाश, बेववकूफ, लव, लव, लव कोई कोई दिमाग ही नहीं है, तो छोड़ो जाने दो, है लव है, शो मैं, प्रि कुछ, उसके लिए कुछ भी नहीं है, थैंकियो सो मद, थैंकियो सो मद, हाए, मैं हूँ हितेन तेजवानी, और आप देखने है, बॉलिवड स्पाइ, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, सो दोस्तों, ये तो थे हितेन तेजवानी, और इनका इंटर्व्यू तो आ नाम है, फिल्मी यारा, F-I-L-M-Y, फिल्मी यारा, Y-A-A-R-A, तो फिल्मी यारा में जाकर भी आप अच्छे-चे कमेंट्स कर सकते हैं, और एंटेटेन्मेंट का और डोज ले सकते हैं, मेरा नाम है राहूल भोज, विद कैमरामेन, तिपेश